नमस्कार दोस्तों, शिमली सहबल्ट्रक्स में आपका स्वाइगत है, आज मैं स्वामी विवेक और नंद जी का रूप धारण की हूँ, और आज मैं उटके बारे में कुछ कहना चाहती हूँ स्वामी विवेक और नंद एक महान संथ और नेता थे, जिन्हों में भाते संस्कृति धर्म वेद का विश्व में प्रचार किया, वो सदे विवाओं के लिए प्रेणना देते रहे, इसलिए उनके जन्म दिवस को राश्ट्र युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है उनका जन्म बारहा जन्वरी 1863 कोलकत्ता में हुआ था, उनके बचपन का नाम नरेंदर नाथदत था, उनके पीता विश्वनाथदत एक वकील थे उनकी माता का नाम होनेश्वरी देवी था नरेंद्र बच्चपन सही आध्यात्मिक थे उन्हें दर्शन सास्त कला साहित्य खेलों में बहुत रूची थी उन्होंने युरोपिय इतिहास पश्यमी दर्शन और बेंगॉली साहित्य पढ़ा था उनके मन में परमात्मा को पाने की बहुत लाजसा थी वे तक्षणेश्वर काली बंदिर के पुजारी श्री राम कृष्ण परम हन्स को अपना गुरु माना उन्होंने उनकी बहुत सेवा की उनके मृत्यू के बाद वे राम कृष्ण मिशन स्थापना की और उनके आदर्शों को जन जन तक पहुचाया उन्होंने देश और विश्व में हिंदू धर्म का प्रचार किया इसलिए उन्हें आधूनिक भारत का निर्माता भी कहा जाता है 11 सितंबर 1813 शिकाको के अपने भाशर में उन्होंने हिंदू धर्म के बारे में कहा की भाईयों और बेहनों मैं ऐसे धर्म का अनुयाई हूँ जिसने शेहन शिल्ता सिठाई और मैं ऐसे देश से हूँ जिसमें अनेक देशों के लोगों को शनन दी और हुने उनके धर्म के साथ अपनाया उन्होंने कहा जिस प्रकार विभिन्य धाराओं की उत्पत्ती विभिन्य सोतों से होती है वहां समुद्र में जाकर मिल जाती है उसी प्रकार मनुश्या अपने अनुशाही अलग-अलग मार्ण चुनता है और इश्वर तक ही बहुचता है उन्होंने अपने 49 वर्ष में ही बहुत सारे लोगों को प्रेड़ना दी और अपना अनुयाई बनाया और 4 जुलाई 1902 में बैलूर मट में ध्यान करते हुए उन्होंने अपने प्यान प्याग दी और इस समय बहुत सारे लोग उन्हें यार करते हैं उनकी शब्द उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक लक्ष की प्राप्ती न हो जाए उनकी ये शब्द हमेशा देव प्रेड़ना देते रहेंगे धान्यवाद जलाई हिंद जय भारत